चलिए अगली बात करते हैं Sunil Sethi Committee. अब ये सुनील शेट्टी वो अपने अन्ना जी नहीं है, ठीक है, वो नहीं है सुनील शेट्टी। ये सुनील शेट्टी जो हैं आपके फैशन डिजाइन काउंसिल जो होते हैं उसके हेड हैं, है ना, एक जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। सरकार ने कहा कि जो Handloom है, हथकरघा जो हाथ से हम बनाते हैं ना, इसकी आउटपुट को हमें दुगना करना है, मतलब इससे बहुत सारे लोगों को रोजगार मिलता है। सरकार चाहती है कि क्यों ना इसको हम क्या करें, इसकी आउटपुट को दुगना करें, तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसमें क्या मिलेगा, रोजगार भी मिलेगा। सरकार चाहती है कि जो Handloom की आउटपुट है वो दुगनी हो, इसके लिए सरकार ने कमेटी बनाई है और इस कमेटी के हेड कौन है, सुनील शेट्टी, ठीक है। सो वो इस कमेटी को क्या कर रहे हैं दोस्तों, हेड कर रहे हैं। पर्पस क्या है, डबल द, अ, आपका Handloom आउटपुट, है ना। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं, Handloom सेक्टर से रिलेटेड है आपका ये। यूनियन गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है दोस्तों for doubling the production and quadrupling, uh, quadrupling the export of the handlooms in the span of 3 year. हमें करना है 3 साल में, केंद्र सरकार ने 3 साल की अवधि में हथकरघा के उत्पादन को दुगना और निर्यात को 4 गुना करने के लिए एक समिति का गठन किया है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है इस कमेटी, कमेटी से सवाल आ जाते हैं, मैं बता रहा हूं, पीटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। It will be headed by the chairman of fashion design council. अब जो फैशन डिजाइन काउंसिल है वो इसको क्या करेगी, सुनील शेट्टी जो उसके चेयरमैन है, हेड है, वो इसके चेयरमैन रहेंगे इस कमेटी के। ये कमेटी अपनी 45 दिन के अंदर में फाइनल रिपोर्ट जो है सरकार के समक्ष रखेगी कि क्या-क्या हम करेंगे, कैसे हम करेंगे, पूरी बात ये अपनी बताएगी इसमें। It will suggest the strategy and policy, ये बताएगी किस प्रकार से हम अगले 3 साल के अंदर में हमारे देश में प्रोडक्शन को दुगना करेंगे और निर्यात को 4 गुना करेंगे। तो उसकी पूरी डिटेल strategy जो है वो रखेगी। It will, it will suggest the strategy and policy framework for doubling the production and improving the quality of handloom products with the aim of enhancing the income of the weavers. जो बुनकर हैं, ठीक है, उनकी भाई आपको रिम्यूनरेशन, उनकी सैलरी भी दुगनी करनी है ना अपने को, तो उनके दु-, दुगना करने के लिए, गुणवत्ता में सुधार करने के लिए जो रणनीति और नीतिगत ढांचे में सुझाव होंगे ये, ये वो सजेस्ट करेगी। बेसिकली इसका काम क्या होगा, सरकार को सजेशन देना कि क्या किया जा सकता है Handloom सेक्टर को आगे ले जाने के लिए। तो वो ये सब चीज बताएगी सरकार को कि क्या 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 कैसे कैसे आप कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों फैशन डिजाइन काउंसिल की। तो फैशन डिजाइन काउंसिल जो है ये एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, याद रखोगे। नॉट फॉर प्रॉफिट का मतलब क्या है दोस्तों, ये एक एनजीओ टाइप से है जो काम करती है। That works to further the business of fashion in India and ensure its substantial growth, जिसका काम है भारत के अंदर में जो फैशन है उसको बढ़ाना, ठीक है, उसकी ग्रोथ के लिए काम करना, ये इसका उद्देश्य है। It promote and nurture its over 400 members who represents the best in India's fashion.
These members include fashions and accessories designers and professionals, educational institution and the corporates. तो मुख्य बात ये याद रखनी है आपको कि Sunil Sethi Committee बनाई गई है Handloom हथकरघा को प्रोडक्शन को दुगना और एक्सपोर्ट को चार गुना करने के लिए बनाई गई है। ये आपको पॉलिसी और जो आपका फ्रेमवर्क है, ठीक है, स्ट्रैटेजिक जो क्या होगी उसके लिए सरकार को बताएगी, ठीक है, कि किस प्रकार से हम इसमें काम कर सकते हैं जिससे हम इनकी वीवर्स जो बुनकर हैं इनका इनकम दुगना कर पाएं। It will suggest way for partnering and collaboration of the handloom weavers agencies with the designer buying houses and the institution. ये हथकरघा बुनकर एजेंसियों के डिजाइनरों, खरीदारों और संस्था संगठन और निर्यातकों के साथ साझेदारी और सहयोग करने के तरीकों को भी सुझाएंगे। ठीक है, ये मैंने पूरा पढ़ा दिया आपको। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है छह महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है, एक साल, दो साल और तीन साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित टेन। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the ten percent off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव you guys.